नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Science Journey पे। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि आज संडे को हमारा प्रोग्राम होता है Science Journey पे और आज गिव अवे सेशन होता है, साथ में हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स पे चर्चा भी करते हैं। आज का टॉपिक है वोल्गा से गंगा, जिसके लेखक थे राहुल सांकृत्यायन। तो इनके बारे में भी हम जानेंगे और आज कुछ कई सारे अनाउंसमेंट भी हैं जो बहुत सारे फ़ायदेमंद होगी आप लोगों के लिए। और जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि जो भी साथी, जो ज़रूरतमंद साथी हैं और वो लोग लगातार Science Journey rationalworld का ज़ोरों शोरों से प्रचार प्रसार कर रहे हैं, लोगों को जागरूक करने में मदद कर रहे हैं, इसके कंटेंट पे लाइक करते हैं, अच्छे कमेंट, इंफॉर्मेटिव कमेंट करते हैं, जो हमारे साथ ट्विटर और एफ बी जो Facebook page है और जो Instagram पेज है वहाँ पे भी लगातार जुड़ रहे हैं, लोगों को जोड़ रहे हैं, उन्हें हम गिव अवे देते हैं ताकि वो इस मिशन को, ये जो हमारी जागरूकता का मिशन है, लोगों में जो अंधविश्वास है, पाखंड है, उसे कैसे दूर करें, भारत का एक्चुअल इतिहास क्या है, बाबा साहब, फूले, पेरियार और सहित और भी जितने महापुरुष हैं, बुद्ध, इन लोगों का क्या इतिहास है, सम्राट अशोक इत्यादि, तो इनके बारे में वो ऑथेंटिक सोर्स से जान सकें। तो उन्हें हम लोग गिव अवे देते हैं और वो पुस्तक उन्हें हेल्प करती है इसके बारे में अच्छे से जानने में। तो उसका भी अनाउंसमेंट होगा। और साथ में जो मेंबरशिप है उनके लिए तो एक बहुत ही सुनहला ऑफर मैं अनाउंस करने वाला हूँ। जो लोग भी Patreon पे मेंबर्स बने हुए हैं या फिर जो चैनल पे भी मेंबर्स हैं उनके लिए भी कुछ खास है जो मैं लास्ट में अनाउंसमेंट करूँगा। तो सबसे पहले आज का जो टॉपिक है उस पे हम डिस्कस करते हैं, देखते हैं हम कि ये राहुल सांकृत्यायन थे कौन और इन्होंने जो ये किताब लिखी है काफ़ी फेमस किताब है, वोल्गा से गंगा। काफ़ी सारे यहाँ पे जो दर्शक हैं उन्होंने इसे पढ़ा भी होगा और बहुत सारे दर्शक जो हैं उनके लिए आज अ, कुछ नया जानने को भी मिलेगा। दरअसल अ, इस किताब को डिस्कस करने से पहले मैं अ, आप लोगों से ये जानना चाहूँगा या आप लोगों को बताने का प्रयास करूँगा कि राहुल सांकृत्यायन का वास्तविक रोल क्या था। हम जानते हैं कि हमारी संस्कृति पूरी तरह से नष्ट कर दी गई और कुछ लोगों ने इस संस्कृति के ऊपर, जैसे एक घोंसला होता है, उस घोंसले में अगर कुछ अंडे पड़े हुए हैं, एक कोयल आती है, उस अंडों को नीचे फेंक देती है, उसमें अपने अंडे डालती है और उस पर बैठ जाती है और बोलती है कि ये नेस्ट, ये घोंसला मेरा है। इस तरह का भारत का सिविलाइजेशन हो गया था। फिर लगातार कुछ विदेशी एक के ऊपर एक आते रहे, जाते रहे, लेकिन यहाँ के जो भारत के जो मूल लोग थे, यहाँ की जो एक्चुअल कल्चर था, उनका अपना इतिहास जमीन के नीचे जमींदोज हो गया।
फिर अंग्रेजों के समय में खुदाई होती है और धीरे-धीरे चीज़ें निकलनी शुरू हुई। तो ये राहुल संकृत्यायन भी उसी दौर के थे। इनका जन्म हुआ था 1893 में और इनकी मृत्यु हुई थी 1963 में। यानी कि बाबा साहब जब 1956 में जब उनका परिनिर्वाण हुआ, उसके बाद ये 1963 में, उनका 56 में हुआ था बाबा साहब का, ये 1963 में इनका परिनिर्वाण हुआ। तो ये बाबा साहब के समकक्ष थे और उनसे काफ़ी मिले-जुले। और आपको जानकर यह हैरानी होगी कि राहुल संकृत्यायन जो हैं इनको महापंडित कहा गया है, पंडित नहीं महापंडित कहा गया है। और ये पंडित्य की उपाधि इन्हें इनके ब्राह्मण होने के कारण नहीं, वैसे तो इनके बारे में बताया गया है कि ये आजमगढ़ के एक भूमिहार फैमिली में जन्म लिए थे, भूमिहार ब्राह्मण फैमिली में जन्म लिए थे, लेकिन उसके कारण इनको महापंडित नहीं कहा गया, बल्कि इनके विद्वता के कारण इनको महापंडित कहा गया। इन्होंने इतनी ज़्यादा ट्रैवल किया। भारत के इतिहास में ऐसे इक्का दुक्का ही स्कॉलर मिले हैं जिन लोगों ने इतनी गहन मेहनत की हो, इतना ट्रैवलिंग किया हो, पूरी दुनिया में इन्होंने जहाँ तक इनकी पहुँच हो सकती थी, चाहे वो श्रीलंका हो या फिर तिब्बत हो, चीन हो, नेपाल हो, बर्मा से लेकर ये आज का जो बांग्लादेश है, इनके समय में तो खैर बांग्लादेश नहीं था और उस समय भारत का ही पार्ट हुआ करता था। 1947 के बाद से वो पाकिस्तान में चला गया। तो ये इनका जो रोल है उसे हमें समझना पड़ेगा। इन इस किताब को आप पढ़ेंगे वोल्गा से गंगा, तो उसमें ये डिफरेंट डिफरेंट कहानियाँ पिरोते हैं। इनका जो साहित्यिक क्षेत्र था वो इतना बेहतर हो गया था कि इन्होंने क्या किया कि पूरी इस किताब में डिफरेंट चैप्टर बनाए और अलग-अलग कालखंड के लिए एक-एक कहानी पिरो दी। तो उन कालखंड, उस कहानी को पढ़ के उस कालखंड का पता चलता है। हालांकि वो साहित्यिक तौर पे है और उसमें काफ़ी कुछ कहा जा सकता है, काफ़ी कुछ उसमें समीक्षा के लिए भी है, जिसके लिए बहुत हमें और भी कई सारे पार्ट्स बनाने पड़ेंगे। हम एक-एक कहानी को डिस्कस करते हैं। लेकिन आज का जो पार्ट है वो इंट्रोडक्टरी पार्ट है। तो मैं सबसे पहले तो जो राहुल संकृत्यायन की जो जीवनी है, इनकी क्या उपयोगिता है, उसके बारे में आज हम डिस्कस करते हैं, ताकि आप लोगों को भी इनके बारे में पूरी जानकारी मिल जाए। किताबें तो आप भी खरीद के पढ़ लेंगे, लेकिन जो बेसिक जानकारी है वो जानना बहुत ज़रूरी है।
तो चलिए शुरू करते हैं और यहाँ पे मैं सबसे पहले ये Disclaimer है। बहरहाल हाँ, ये एक किताब है, बड़ी अच्छी किताब है। इस किताब को आप सभी लोग पढ़ सकते हैं। ये किताब लिखा है, वैसे तो महापंडित राहुल संकृत्यायन का है, लेकिन इसको बाद में कलेक्ट करके कंपाइल करके लिखा है और इसके संपादक हैं डॉक्टर प्रफुल्ल गढ़पाल। तो इस बुक में से मैंने कुछ कलेक्शन लिए हैं जो इनकी वाइफ थी राहुल संकृत्यायन का, इनकी वाइफ थी कमला संकृत्यायन। तो उन्होंने उनके बारे में जो डिटेल्स दी हैं वहीं से मैं डिस्कस करूंगा। उन्होंने पूरा एक इसमें चैप्टर डाला है कि बहुत बौद्ध साहित्य को राहुल जी की देन। और इसमें उन्होंने, चूंकि उनकी वाइफ है, तीसरी पत्नी थी, यहाँ पे आप लोगों को निराश होने की ज़रूरत नहीं है कि उन्होंने तीन शादियाँ कर ली। बेसिकली आप देखें तो कोई भी जिनकी भी, जिन महापुरुषों की बहुत बड़ी देन है, उनके साथ कुछ ऐसी घटनाएं हमेशा घटती रही कि वो पारिवारिक रिश्तों में नहीं निभा पाए। कभी भी वो जैसे आज देखिए, आज बहुत सारे लोग, आज तो इंटरनेट की फैसिलिटी है, लोग अपनी वाइफ के साथ रहते हैं, घर बैठे वर्क फ्रॉम होम भी कर ले रहे हैं इंडस्ट्री वाले। तो आज की डेट में लोग इंटरनेट से बैठे-बैठे जुड़े जा रहे हैं देश विदेश से। लेकिन जब ये इंटरनेट नहीं था तब लोगों को ट्रैवलिंग करना पड़ता था। अगर वो देश के लिए या अपने समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं या फिर किसी चीज़ के लिए काम करना उनको होता था, तो वो घर से फिर उन्हें बाहर निकलना ही पड़ता था। और जब वो घर से बाहर निकलते थे तो हर जगह तो बीवी और बच्चों को नहीं ले जा सकते हैं, क्योंकि आप जो है, आप अच्छे हो सकते हैं, आपके परिवार वाले अच्छे हो सकते हैं, आपके रिश्तेदार अच्छे हो सकते हैं, आपके अगल-बगल के लोग अच्छे हो सकते हैं, पूरी दुनिया तो अच्छी नहीं है ना। और हर जगह आपको फिर अपना काम की जगह आपके मन में एक ये भी बना रहेगा कि अब बीवी बाल बच्चों इनके लिए भी ये चीज़ उपलब्ध कराओ, ये कराओ, वो कराओ, हर जगह, तो आप अपने काम पे फोकस नहीं कर पाएंगे। तो ये इनके साथ हुआ था और ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है। तो राहुल जी के साथ भी यही हुआ। इनका जैसा कि आप जानते हैं उस समय बाल विवाह होते थे, तो बचपन में ही इनकी शादी किसी संतोषी बताया जाता है नाम जिन महिला से हुआ था, बच्ची थी उस समय, ये भी बच्चे थे, तो हो गया था। तो फिर ये पढ़ने के लिए जब बाहर गए तो फिर उनसे कभी मुलाकात वगैरह नहीं हो पाई। देन फिर ये हमेशा टूर पे ही रहे। ज़िंदगी के इन्होंने 45 साल तो सिर्फ विदेशों के टूर में लगा दिए हमेशा ही। तो जब ये टूर पे थे तो वहाँ पे फिर इनकी मुलाकात हुई थी मंगोलिया की एक स्कॉलर थी लोला, उनसे इनका मुलाकात हुआ है ऐसा बताया गया है।
कई सारे डिफरेंट ऑथेंटिक सोर्स के माध्यम से। तो उसमें ये बताया गया कि उनका एक बच्चा भी हुआ था उनसे एंड then फिर रूस में जो रस वो जो महिला थी वो भी स्कॉलर थी, वो संस्कृत भी जानती थी, वो जो है तिब्बती भी जानती थी और पाली वगैरह का भी वो स्कॉलर थी, तो इनकी काफ़ी हेल्प करती थी। लेकिन रसिया में कुछ प्रतिबंध लगा तो उसके कारण से इन लोगों का कनेक्शन टूट गया, वो अपने बच्चे के साथ भारत नहीं आ सकी और राहुल जी तो भारत आ गए। राहुल जी जब भारत में आ गए तो यहाँ पे इन्होंने फिर तीसरी शादी की थी कमला संकृत्यायन का, जो कि खुद ही एक स्कॉलर है और प्रकांड वो भी विद्वान है। उनको नेपाली और हिंदी में कई सारे अनुवाद और कई सारे जो ये कार्य हैं, शोध कार्य हैं, उसमें उनको महारत हासिल है। और इनके बचपन का नाम केदारनाथ पांडे था, ऐसा मैं बता भी चुका हूँ आप लोगों को, लेकिन इन्होंने बाद में इस चीज़ को हटा दिया था। तो चलिए आइए देखते हैं इनके बारे में, इनकी क्या देन है, और ये सारी चीज़ें जाननी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से ये वो लोग थे जिन लोगों ने भारत को उनका एक्चुअल इतिहास खोजने में मदद की। अंग्रेज़ों ने तो खोजा, उनने तो सारा काम किया, लेकिन इंग्लिश में काम किया। आपको जो प्रोवाइड करना था हिंदी में, और अंग्रेज तो अपने लिए कर रहे थे ना, मैक्स मूलर जो सेक्रेट वो बुक जो प्रोवाइड करा रहे थे पूरे वर्ल्ड को, तो भारत के लोग तो उस समय उतना अंग्रेजी जानते नहीं थे। यहाँ की लोकल लैंग्वेज में तो वो चीज़ आती नहीं थी, यहाँ तो ब्राह्मणों का राज था, तो वो आपको क्यों अपना पढ़ाने देंगे, वो तो संस्कृत संस्कृत करते थे। अब आज मैं आपको जो दिखाऊंगा ना, आपकी आंखें फटी रह जाएगी कि अरे गजब, ये तो ये सारी चीज़ें थी, इतना चीज़ हम लोगों से छुपाया गया है। अब वो सारी चीज़ें आज इस बायोग्राफी में ही आपको देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस पेज पे बौद्ध साहित्य को राहुल जी की देन, इसमें ये लिखा जाता है कि आज से 100 वर्ष पहले पाली नाम की कोई भाषा नहीं थी भारत में। ये मतलब ये राहुल सांकृत्यायन जो है ये अपने उसमें बता रहे हैं, अपनी किताब में बता रहे हैं कि ये हालत थी उस समय। सदियों से चटगांव और हिमालय के कुछ इलाकों के लोगों के सिवा बौद्ध धर्म और पाली भाषा का नाम भी भारत भूल बैठा था। मतलब ये मत समझिए कि पाली भाषा जो है थी नहीं, एक्चुअल में लोग भूल गए थे बौद्ध धर्म को भी और पाली भाषा को भी। और ये सिर्फ जो है भारत में कहीं ना कहीं इसका अंश बचा हुआ था, जो था चटगांव। चटगांव आप समझते हैं ना आज कहाँ पे है, आज ये बांग्लादेश में चला गया है। तो वहाँ पे सदियों से सब जगह भूल गया, लेकिन आज वो पार्ट बांग्लादेश में भले ही चला गया, लेकिन वहाँ पे पाली का और जो बौद्ध धर्म है वो उसका अंश थोड़ा सा बचा हुआ था। लोग पीढ़ी दर पीढ़ी उसको कैरी फॉरवर्ड करते लेकर आ रहे थे।
और हिमालय के कुछ इलाकों में, जैसा कि आप जानते हैं कि जो बौद्ध मार्गी हैं वो कंदराओं में रहते थे, वो केव्स बनाकर, लेनिया बनाकर रहते थे। तो हिमालय पर्वत में इतनी ठंडी में भी वो लोग केव बना के, कुछ लोग थे उन जगहों पे निवास करते थे, वो लोग भी अपनी कुछ चीज़ें बचाकर रखे हुए थे। बारहवीं बारहवीं शताब्दी में जयदेव ने दशावतार में बुद्ध को एक अवतार बना दिया था। अब ये देखिए बारहवीं सदी की बात है और जैसा कि मैंने भी आप लोगों को बार-बार बतावा बताया है कि ग्यारहवीं बारहवीं सदी में ही बुद्ध को इन लोगों ने अवतार बनाया था और वो था रामानुजाचार्य जिसने वैष्णव मार्ग की स्थापना की। सबसे पहले इन लोगों ने सारे बौद्ध विहारों पे कब्जा कर लिया, बुद्ध पे। बुद्ध की सारी मूर्ति को इन लोगों ने कब्जा करके विष्णु विष्णु करना शुरू कर दिया। फिर क्या हुआ ना, इन लोगों ने बड़े एक दिमाग लगाया कि यार अब लोग तो मान नहीं रहे हैं, किया क्या जाए, कब्जा तो हमने कर लिया। तो फिर इन लोगों ने कहा ना कि अच्छा ये विष्णु जो है ना उनके ये अवतार हैं और ये जो बंदा था जयदेव, इसने बाकायदे किताब लिख के इनको सर्टिफाइड रूप से अवतार बना दिया। बुद्ध का परवर्ती काल में कभी-कभी सुनाई पड़ जाने पर भी पाली भाषा का नाम शायद ही सुनने में आता था। देखिए ये राहुल संकृत्यायन जो हैं उनके समय की बात है कि उस समय किस तरह से इन लोगों ने पूरे भारत से आपका हमारी जो मूल भाषा है उसको गायब कर दिया था। जब आपकी संस्कृति कैसे गायब होती है, आपकी भाषा गायब कर दी जाए, आपके लिखने वाली लिपि गायब कर दी जाए, फिर आपका बचेगा क्या? कुछ नहीं बचेगा ना। फिर तो जो भी चीज़ें दिखाई देंगी उसको वो अपनी भाषा में, अपनी चीज़ में बता देगा, नाम भी उसी तरह रख लेगा, कहेगा ये देखो ये तो मेरे नाम जैसा है, फिर तुम्हारा कहाँ है? बस यही तो किया गया। आपकी भाषा थी पाली, आपकी सारी चीज़ें पाली में लिखी हुई थी, जगह के नाम पाली में थे, सबको ख़त्म कर दिया गया। इसीलिए तो ख़त्म किया गया ना, ये हकीकत है। तो यही षड्यंत्र समझना है हम लोगों को। तो यहाँ पे चटगांव के बौद्ध अपने धार्मिक ग्रंथ मूल भाषा पाली में पढ़ते थे। अब वही एक चटगांव जो आज बांग्लादेश में है, वही एक जगह बची थी जहाँ पे जो बौद्ध थे उनकी धार्मिक जो ग्रंथ थी उसको मूल भाषा पाली में पढ़ते थे। इसके लिए पूरी दुनिया ने उन्हें क्रेडिट दिया कि देखिए भारत से बुद्ध मार्ग को इन लोगों ने इतना ख़त्म किया, फिर भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई जो है उसको चाहे थोड़ा सा उसमें मिलावट ही भले हो गया, कुछ चेंज ही हो गया, लेकिन फिर भी वो पीढ़ी दर पीढ़ी जो है लेते आया, लेकर आया। किंतु और कहीं इनके अस्तित्व का पता नहीं चलता था। चलिए अब देखिए आप लोगों को कुछ ऐसे स्कॉलर्स के नाम जानने को मिलेंगे जो आप लोगों को कहीं बताया नहीं जाता है। ये बहुत ही आपको इन्फॉर्मेटिव जानकारी है और ये सब लोगों को जानना चाहिए। देखिए 1880 ईस्वी में, आपको याद होगा 1837 में, 1837 में जेम्स प्रिंसेप ने पहली बार मौर्यन अभिलेख को पढ़ा था, ये आपको याद होगा। तब तक भारत में पाली वाली कुछ नहीं था, इसलिए तो वो नहीं पढ़ पा रहा था। अब देखिए यहाँ पे उसके काफी बाद मतलब 1880 ईस्वी में के बाद चंडी चरण सेन, अच्छा देखिए एक बड़ी घटना हुई थी इस समय 1837 में पाली प्राकृत का अभिलेख पढ़ा किसने? तो जेम्स प्रिंसेप ने। और 1871 में संस्कृत में एक किताब प्रकाशित की गई मुद्रा राक्षस, जो बताया गया कि एक चंद्रगुप्त मौर्य नाम का राजा था, उसका जो गुरु एक कौटिल्य था। और बताइए अभिलेख जो है उसके बेटे के बेटे, उसके पोते का मिल रहा है पाली प्राकृत में, और उसका जो है <laughs> दादाजी के गुरु को बताया जा रहा है कि वो संस्कृत आती थी। इतना बड़ा फ्रॉड खेल लिया इन्होंने 1870 में। लेकिन ये तो उसके बाद से जब ये पता चला कि नहीं उनके समय में तो पाली प्राकृत थी, संस्कृत होती ही नहीं थी, तब जाके बहुत सारे जो बंगाली हैं, आज के जितने भी बंगाली हैं ना, ये सब लोग कभी बुद्धिस्ट हुआ करते थे। सिक्सटीन सेंचुरी तक ये सारे के सारे बुद्धिस्ट थे। इनको कहा गया है कि जनरली तांत्रिक या तंत्रयानी बुद्धिस्ट बुद्धिज्म का पार्ट कहा गया है। आजकल ये लोग ब्राह्मणिकल पार्ट में खो गए, उसमें एडॉप्ट कर लिए, एक्सेप्ट कर लिए उसमें, लेकिन उनमें कहीं ना कहीं अंश था। तो कुछ लोगों ने क्या किया कि भले ही वो ब्राह्मणिकल में आ गए थे, लेकिन फिर भी उन्होंने पाली पे काम करना शुरू कर दिया। तो देखिए 1880 ईस्वी के बाद चंडी चरण सेन, नवीन चंद्र सेन, गिरीश चंद्र घोष आदि ने बंगला में बुद्ध की जीवनी, उन पर कविताएं और नाटक लिखे। इसके कुछ बाद ही बौद्ध धर्म के पुनरुत्थान और बौद्ध तीर्थों के उद्धार के उद्देश्य से अनागारिक धर्मपाल कलकत्ते में रहकर अपना कार्य करने लगे। तो अब देखिए 1880 में कौन-कौन लिख रहा है? चंडीचरण सेन, नवीन चंद्र सेन, गिरीश चंद्र घोष, ये सब कौन है? बंगाली हैं। किस में लिख रहे हैं? बंगला में लिख रहे हैं। अभी भी आपकी भाषा में नहीं लिखा जा रहा है। क्या लिख रहे हैं? तो जीवनी कोई लिख रहा है, कविता लिख रहा है, नाटक लिख रहा है। अच्छा, जब ये लोग लिखते थे तो इनके पास एक्चुअल सोर्स तो था नहीं, तो ये लोग जो बातें उसमें लिखते थे ना, उसमें कुछ काल्पनिकता हो जाती थी, कुछ बातें जो है बंगाल में जो चीज़ फॉलो होता है, जो ब्राह्मणिकल सिस्टम, उस तरह की बातें हो जाती थी। अब उसको कोई उठा के पढ़ेगा ना तो वो बुद्ध के बारे में वैसा ही सोच लेगा। तो ये सब लोग मान मानने लगे थे ब्राह्मणिकल सिस्टम, तो इसीलिए बुद्ध को भी ये लोग ब्राह्मणिकल सिस्टम की तरह थोड़ा-थोड़ा पुटअप कर दिए थे। इसीलिए आज के लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं, नहीं समझ पाते हैं। अच्छा, आगे अब देखिए क्या हुआ। भारत की राजधानी में बुद्ध, बौद्ध धर्म, पाली भाषा और साहित्य का नाम अब कुछ अधिक सुनने में आने लगा। इन लोगों के कारण जो है अब थोड़ा सा नाम इनका आने लगा बुद्ध का। विलायत से मैक्स मूलर ने sacred books of the East में पाली के कितने ही ग्रंथों के अंग्रेजी अनुवाद प्रकाशित कराए। ये देखिए sacred books of East the East है ना, इसमें बहुत सारी किताबें हैं और ये सारे जो ब्रिटिश स्कॉलर्स हैं इन लोगों ने इसमें प्रकाशित की है। मैक्स मूलर हैं, फ्रेडरिक हैं और भी बहुत सारे स्कॉलर हैं जिन लोगों ने सारी किताबों का धम्मपद से लेके त्रिपिटक से लेके जो ब्राह्मणिकल ग्रंथ है उन सब का भी प्रकाशन कराया है। ये पूरी एक सीरीज है। अब इसके बाद से क्या होता है कि लंका के सिविलियन रिज डेविड्स दंपति ने पाली टेक्स्ट सोसाइटी स्थापित कर मूल त्रिपिटक और उसका अंग्रेजी अनुवाद छापना शुरू किया। ये देखिए अब यहाँ पे आपको पता चल रहा है ये कब हुआ है, 1880 के बाद हुआ है। लंका में, जो आज का श्रीलंका है, वहाँ के जो सिविलियन थे रिज डेविड्स, जो पूरे दंपति थे पति पत्नी, इन्होंने पाली टेक्स्ट सोसाइटी स्थापित किया वहाँ पे और तब जाके पहली बार जो है त्रिपिटक का इन लोगों ने अंग्रेजी अनुवाद किया, तब पूरी दुनिया ने जाना। ये देखिए वसिलियेफ और उनके शिष्य मिनायेफ ने रूस में बौद्ध साहित्य का काम आरंभ किया था। अब देखिए रूस में भी बौद्ध साहित्य पर काम शुरू हो गया। किसने शुरू किया? वसिलियेफ और उनके शिष्य मिनायेफ। 1880 ईस्वी के बाद ही रूस को तत्कालीन राजधानी सेंट पीटर्सबर्ग में बबलियोतेका बबलियोतेका बुद्धिका ग्रंथमाला में संस्कृत, तिब्बती आदि के बौद्ध ग्रंथ और उनके अनुवाद सचेवार्स्की, सिल्वांग, लेवी, योगिहारा, डेनिसन रास आदि के संपादकत्व में निकलने लगे। फ्रांस, बेल्जियम और जर्मनी भी इस दिशा में काम करने लगे। तो ये देखिए 1880 के बाद से अब जो है पूरी दुनिया में तहलका मच गया बुद्ध मार्ग को लेकर। ये जानकारी भारत सरकार आपको नहीं देता है और यहाँ के जो तथाकथित स्कूल हैं ये भी कभी जानकारी नहीं देते हैं कि पूरी दुनिया उस समय बौद्ध मार्ग की किताब पढ़नी शुरू कर दी, पाली सीखने लगे सब के सब। उसका जो है पाली सीख के फिर अंग्रेजी में ट्रांसलेट करते हैं, पूरी दुनिया में हंगामा मच गया कि जैसे ज्ञान का खजाना उन्हें मिल गया हो, बुद्ध मिल गए। आपको क्या पढ़ाते हैं यहाँ पे? और जी नासा में संस्कृत पढ़ाया जा रहा है। ये संस्कृत संस्कृत खूब करते हैं, ये जानकारी आपको नहीं देंगे कि एक्चुअल में पूरा दुनिया में जो है ये पढ़ाया जा रहा था, पाली प्राकृत और बौद्ध ग्रंथ। चलिए आगे देखते हैं। अभी आपको बहुत सारी आज जानकारी मिलेगी और बहुत सारे ऐसे नाम मिलेंगे जो अभी तक आप लोगों को नहीं बताए जाते हैं। अच्छा, इसके बाद से इसी गांव, इसी समय चटगांव निवासी, अब चटगांव के एक थे और दार्जिलिंग प्रवासी मान्य शरदचंद्र। देखिए याद रखिए आप, चटगांव आज कहाँ पे है?
बांग्लादेश में चला गया है। अच्छा, दार्जिलिंग कहाँ पे है? बंगाल में है। तो ये क्या लिखे हैं? चटगांव निवासी, यानी कि ये थे कहाँ के? तो बांग्लादेश, जो आज का बांग्लादेश है वहाँ के। और दार्जिलिंग प्रवासी मतलब वहाँ से हट के अब यहाँ पे आ गए थे, दार्जिलिंग में आ गए थे, बंग, जो आज का बंगाल है इसमें आ गए थे। तो ये शरतचंद्र शरतचंद्र जो हैं, इन्होंने स्थापित किया बुद्धिस्ट टेक्स्ट सोसाइटी। स्थापित करके संस्कृत, तिब्बती और अंग्रेजी में बौद्ध साहित्य का संपादन और अनुवाद प्रकाशित करने लगे। देखिए, ध्यान दीजिएगा कि इन्होंने बुद्धिस्ट टेक्स्ट सोसाइटी की स्थापना की और जो पाली के ग्रंथ थे उनको अब ये संस्कृत में, तिब्बती में और अंग्रेजी में बौद्ध साहित्य का संपादन कर रहे थे और उसका अनुवाद प्रकाशित कर रहे थे। ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, दास ने दो दो बार तिब्बत की यात्रा की थी। वे तिब्बती के बहुत बड़े विद्वान थे। तो आपको सिर्फ संस्कृत संस्कृत बताया गया, ये नहीं बताया गया कि उस समय जो है तिब्बती, पाली प्राकृत इन और इनका भी खूब जबरदस्त ढंग से स्टडी शुरू हो गया था। अच्छा, फरीदपुर पूर्वी बंगाल निवासी महा महोपाध्याय सतीश चंद्र विद्याभूषण संस्कृत, तिब्बती और पाली के महान विद्वान हुए हैं। देखिए, आप सोच रहे होंगे कि राहुल संस्कृत्यायन की बात हो रही है और अभी उनका जिक्र नहीं आया है। अभी एक बैकग्राउंड आ रहा है, अभी इसमें वो इंटर करेंगे। अभी जो आप देख रहे हैं ना पाली प्राकृत का एवोल्यूशन, कैसे पाली प्राकृत आया और इसमें अब राहुल जी या केदारनाथ पांडे जब जुड़ते हैं तब फिर कैसे काम होगा वो भी मैं दिखाऊंगा आगे अभी। तो अभी देखिए हालत, देखिए क्या हालत थी उस समय कि कलकत्ता संस्कृत कॉलेज के प्रिंसिपल रहते समय उन्होंने बड़े परिश्रम से पाली पढ़ी। तो उस समय संस्कृत तो ये लोग पढ़ाते थे, पाली प्राकृत गायब कर दिए थे। अब सतीश चंद्र विद्याभूषण जो हैं, ये संस्कृत के तो विद्वान थे ही, ये तिब्बती और पाली के भी महान विद्वान हुए। जब ये प्रिंसिपल थे उस कॉलेज में तभी ये पाली पढ़ रहे थे। अच्छा, जब पाली पढ़ रहे थे तो अब क्या होता है ना कि जब आप किसी यूनिवर्सिटीज में हो, किसी अच्छे पोस्ट पे हो, तो डिग्री की जरूरत होती है। आपको जो है कितना भी ज्ञान हो उस सब्जेक्ट का, लेकिन जो ऑथेंटिसिटी ये कहती है कि भैया क्या आपकी उसमें डिग्री है, तो फिर डिग्री लेनी पड़ती है। तब ये सोचे ना कि हम डिग्री भी ले लें। अब भारत में उस समय हालत ये थी कि पाली की पढ़ाई नहीं होती थी, अब कहाँ से वो डिग्री ले। तो देखिए ये लिखते हैं कि कलकत्ता विश्वविद्यालय से इस विषय में एमए करना चाहा। अब कलकत्ता विश्वविद्यालय उस समय का, आज का जो आईआईटी है उनका बापूजी हुआ करता था उस समय, ये टॉप यूनिवर्सिटी था उस समय का। तो वहां से ये सोचे कि एमए कर लें। उन दिनों विश्वविद्यालय कितने ही विषयों में एमए की परीक्षा तो लेता था, लेकिन उनके पढ़ाने की व्यवस्था वहां न थी। यहाँ तक कि जो प्रश्न पत्र बनाने और परीक्षक बनने के लिए विश्वविद्यालय की ओर से राज डेविड साहब, रीज डेविड साहब को लिखा गया। अब रीज डेविड जो थे ना, वो पाली प्राकृत के प्रकांड विद्वान थे। अब उनको लिखा गया कि भैया आप जो है ना ये कोलकाता यूनिवर्सिटी में एक लड़का पाली में एमए करना चाह रहा है, एग्ज़ाम देना चाह रहा है, उसके लिए ना पेपर बना दीजिए। तब वो जो है <laughs> वो क्या करते हैं <laughs> रिच डेविड्स, वो कहते हैं आप एक काम करो, वहाँ के जो प्रिंसिपल है ना विद्याभूषण, तो वो वो बना देंगे, वो तो एक्सपर्ट हैं इसके, पाली के प्रकांड विद्वान हैं। तब यहाँ से लिखा गया कि अरे उन्हीं को तो एग्ज़ाम देना है। तब फिर जो है रिज डेविड्स यहाँ पे आते हैं, वो पेपर बनाते हैं और देते हैं, तब जाके विद्याभूषण जी वो पेपर देते हैं और पेपर देकर वो अपना एमए की डिग्री लेते हैं। ये हालत थी। अच्छा, इसके बाद से आगे चलकर भारत में पाली के प्रथम एमए यही विद्याभूषण कलकत्ता विश्वविद्यालय में पाली के प्रथम अध्यापक भी रहे। अब ये पहले भारत के जो पहला एमए अगर किसी ने किया था पाली में, तो वो विद्याभूषण थे, जो वहीं पे प्रिंसिपल थे और डिग्री भी लिए हैं और फिर वो पाली के प्रथम अध्यापक भी बने। ये हाल था भारत का। भारत से भारत से बिल्कुल पाली गायब कर दिया गया था। तो इसीलिए पाली जो है ना, अभी बहुत कम लोग जानते हैं। आपको अपना इतिहास जानना है ना तो पाली में लौटना पड़ेगा। पाली में भी कुछ-कुछ इन लोगों ने घालमेल की है, वो मैं बताऊंगा आप लोगों को, क्योंकि ये जितने भी लोग पाली जो पढ़ना शुरू किए हैं शुरू में, तो इन लोग तो संस्कृत बैकग्राउंड से थे और जो शब्द का अर्थ पाली में होता है संस्कृत में उसका उल्टा अर्थ बना के रख लिए थे ब्राह्मणों ने। ये बड़ा दिक्कत हुई, कई लोग इसमें भी कंफ्यूज हुए हैं। तो वो उसका खुलासा अब के जो नए स्कॉलर हैं वो कर रहे हैं। तो इसीलिए बहुत लोग जो हैं बुद्ध मार्ग में कुछ-कुछ अंधविश्वास खोज के बैठ गए, क्योंकि उनको उसका अर्थ ही समझ में नहीं आया, संस्कृत की तरह अर्थ निकाल लिए। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। अच्छा, एक और आपने नाम सुना होगा धर्मानंद दामोदर कोसंबी का। धर्मानंद जी ने तो किताब लिखी है बाकायदे, जिनको डीडी कोसंबी नाम से जाना जाता है बौद्ध मार्ग में। तो ये जो है आगे चल के यही वहाँ पे फिर से अध्यापक नियुक्त हुए थे पाली के। अच्छा, न जाने कितनी शताब्दियों के बाद यूं पाली को अपने देश में फिर जड़ जमाने का मौका मिला। इसके बाद तो कलकत्ता विश्वविद्यालय के अंतर्गत कितने ही स्कूलों और कॉलेजों में पाली पढ़ाने की व्यवस्था हुई। चलिए जी, अब इसके बाद से इस शताब्दी की पहली दशाब्दी में ही हिंदी में बुद्ध की एकाध रचनाओं के अनुवाद और जीवनियाँ तथा धम्मपद का अनुवाद एवं यदा कथा पत्रिकाओं में एकाध लेख दिखने लगे, आने लगे। तो ये अब जो है ना, अब धीरे धीरे यहाँ पे पाली का और उसके जो लेख थे वो चीज़ें आने लगी। अब इसमें जो है आर्य मुसाफिर विद्यालय आगरा से निकलने के बाद से राहुल जी सन 1917, देखिए इनका जन्म हुआ था 1893 में, तो यहाँ पे जब ये 24 साल के थे तो फिर ये ये मिशनरी तैयार करने के प्रयास में लगने से पहले अपने जीवन के भूल भुलैया वाले अध्याय, भूल भुलैया मतलब समझते हैं ना, जिस समय आप कंफ्यूज होते हैं कि हम करें क्या, कहाँ जाएं, क्या नहीं जाएं, क्योंकि वो तो थे बाई बर्थ तो थे वो ब्राह्मण, तो ब्राह्मण थे, संस्कृत भी आती थी, भूल भुलैया दौर में भी थे। तो इस दौर में ये लोगों से मिलते जुलते और व्याख्यान देने बिहार पहुंचे। कहाँ पहुंच गए थे ये? मतलब संस्कृत के विद्वता थे, विद्वता थे और व्याख्यान देने पहुंच गए बौद्ध महाविहार में। अब देखिए कैसे इनका रूट चेंज होता है। एक ब्राह्मण जो है जिसको संस्कृत आती है वो पहुंचता है बौद्ध भिक्षुओं को ज्ञान देने के लिए, और देखिए वो कैसे चेंज होता है। ये भारत का इतिहास रहा है, कोई कितना भी प्रकांड विद्वान हो, जैसे ही बौद्ध भिक्षुओं से मिला, या तो पूरी तरह से वो चेंज ही हो गया, हार मान के सरेंडर कर दिया, बुद्धिस्ट बन गया, ये हालत थी, ये भी बुद्धिस्ट बन गए। इसके बाद हालांकि इनकी गलतफहमियां जो है ना, अंतिम दौर तक ये अपनी गलतफहमियों को दूर करते रहे हैं। बहुत सारे इनके अंदर थी कि नहीं नहीं वेद तो पुराने हैं, ये भी ये मानते थे कि अरे बुद्ध जो है ना वेद को वो मानते थे। इन्होंने लिखा है, आपने आगे दिखाऊंगा मैं, कि बहुत मैं स्टडी करते गया करते गया खोजते गया, तब जाके पता चला कि अरे कहाँ वे वेद कहाँ बुद्ध के आगे कुछ हैं। तो पहले सोचते थे कि नहीं बुद्ध भी वेद से ही ज्ञान लिए थे। तो यहाँ देखिए अभी आगे क्या होता है। तो व्याख्यान देने विहार पहुंचे। बौद्ध भिक्षुओं के धर्म प्रचार की लगन के बारे में वह बहुत बार व्याख्यान सुन चुके थे। अब ये सारी बात ना उनकी वाइफ ने लिखा है, ऐसा नहीं है कि किसी दूसरे ने लिखा है। उनकी वाइफ भी जो है वो ब्राह्मणी है, वो खुद बता रही है ये बातों को, वो खुद ही प्रकांड विद्वान हैं और वो हैं शोधकर्ता हैं, वो ये बातें को लिखी हैं। देखिए क्या लिखती हैं ये। तो वह बहुत बार व्याख्यान सुन चुके थे। नालंदा जैसे धर्म प्रचारक पैदा करने का केंद्र होना चाहिए, इस विचार का अंकुर बड़ी मजबूती के साथ उनके हृदय में जम चुका था। अब देखिए उनके मन में आ गया कि जो नालंदा हमारा जो विश्वविद्यालय है वहाँ पे होना चाहिए, मतलब कि धर्म प्रचार का ये अड्डा होना चाहिए। इसीलिए बौद्ध भिक्षुओं से मिलने और बौद्ध विहार देखने के लिए जा पहुंचे। वहां स्वामी बोधानंद से ईश्वर, वेद आदि के अलावा बौद्ध साहित्य एवं त्रिपिटक के बारे में भी बातचीत हुई। देखिए अब ये चूंकि वो ब्राह्मण थे उस समय तक संस्कृत जानते थे, तो ये वेद को मानते थे, ईश्वर को मानते थे, इन सब मुद्दों पर और त्रिपिटक पर ये किससे बात किए थे? स्वामी बोधानंद जी से अपने व्याख्यान में गए थे। उन्होंने बौद्ध साहित्य पर बंगला में छपी पुस्तकों और वंगीय बौद्धों की मासिक पत्रिका जग ज्योति का पता दिया। पाली त्रिपिटक के पते के बारे में अनागरिक धर्मपाल से लिखा पढ़ी करने को कहा। यह संक्षिप्त साक्षात्कार के बारे में राहुल जी ने लिखा है, उस वक्त तक यह नहीं पता था कि मेरे जीवन के विकास में इस साक्षात्कार द्वारा ज्ञात बातें खास पार्ट अदा करने वाली हैं। ये उन्होंने उस समय कहा कि उस समय जो मेरा डिस्कशन हुआ था उनको नहीं पता था कि ये जो इंटरव्यू है इसके बाद से कैसे इनका जीवन जो है पूरा जीवन ही चेंज होने वाला है। जो मिला है ये बिल्कुल सही है, जिसने भी निष्पक्ष होके बौद्ध मार्ग के भिक्षुओं से जो टकराया या उसकी किताबों के निष्पक्ष भाव से पढ़ा है वो पूरी तरह से चेंज ही हो गया है। वो चाहे कम्युनिस्ट ही क्यों ना हो, डीडी कोसाम्बी ही क्यों ना हो, ये ये भी कम्युनिस्ट थे, कम्युनिस्ट ही बने थे ना ये भी लास्ट में, लेकिन ये भी क्या है इसी दौर से गुजरे बुद्ध मार्ग से। इन्होंने किताबें पढ़ी, पहले ब्राह्मण थे, छोड़ छाड़ के बुद्ध मार्ग ही अपना लिया। अब आगे देखिए, आगे लिखने पर धर्मपाल ने बमी, सिंहली और श्यामी अक्षरों में छपे त्रिपिटक ग्रंथों के प्राप्ति स्थान के पते दिए तो राहुल जी ने सिंहल और बर्मी लिपि में छपे हुए पाली ग्रंथ मंगा लिए। वर्मी मतलब कि वहाँ का, सिंहल मतलब श्रीलंका की बात हो रही है, और वर्मी मतलब जो वर्मा उस समय देश हुआ करता था, म्यांमार जो देश हुआ करता था, वहाँ से पाली ग्रंथ मंगा लिए। महाबोधि सोसाइटी कलकत्ता से डॉक्टर सतीश चंद्र विद्याभूषण का अंग्रेजी अनुवाद सहित नागरी अक्षरों में छपा कच्चान व्याकरण भी मंगाया, जिसमें सिंहली, बर्मी और श्यामी लिपियां सीखना आसान हो गया। तो इन लोगों ने उस समय काम किया था। आज जो थोड़ी बहुत इस तरह की दिक्कत आती है ना कि लोग कहते हैं कि अरे उसमें ब्राह्मण शब्द कहाँ से आ गया, ये आ गया, तो दरअसल यही लोगों का काम है। ये लोग बमण को हर जगह ब्राह्मण लिख दिए देवनागरी लिपि में, तो वहीं से थोड़ा सा कंफ्यूजन पैदा हुआ। ये खुद ही ब्राह्मण सारे लोग थे, लेकिन काम किए हैं, काम में कोई दिक्कत नहीं है। एक दो चीज चूंकि इन लोगों का बैकग्राउंड संस्कृत का था, तो वही थोड़ी-थोड़ी चीजें जो है ये लोग अपना वो पुटअप कर दिए, जिससे लोगों को आज कंफ्यूजन पैदा होता है। हालांकि इस बात, इस बात का वो मेंशन किए हैं कि वो जाति नहीं थी, वो गुणवाचक शब्द था। चलिए आगे देखिए, मिशनरी तैयार करने के लिए मसेपुरा में रह गए, वहां पढ़ाने वाला कोई नहीं था। फुर्सत के समय वे कुछ पत्थरों को पढ़ते। 1919 ईस्वी के मार्शल लॉ के दिनों में पंजाब में बिताकर वे चित्रकूट की छाया में घूमते रहे 1920 में, और उसी समय उन पर घुमक्कड़ी का भूत सवार हुआ तो बौद्ध तीर्थों को देखने निकल पड़े। अब देखिए, एक बंदा जो है संस्कृत का विद्वान है, या जैसे ही टकराता है बौद्ध मार्गियों से, तो उनके मन में ऐसा घुसा बौद्ध मार्ग को लेकर कि उन्होंने सब चीज छोड़ दिया। सब चीज छोड़ छाड़ के और बौद्ध मार्ग के सारे तीर्थ घूमने लगे कि अरे बुद्ध कहाँ, मैं कहाँ था अभी तक, ज्ञान की प्राप्ति में वो खोज निकल पड़े, वो पूरी तरह से घूम रहे हैं, एक एक जगह को खोज रहे हैं। और उस समय बुद्ध मार्ग पे काम हुआ नहीं था। देखिए ये बात को समझिए, आज तो आइडेंटिफाइड है कि यहाँ यहाँ पे बुद्ध मार्ग था, यहाँ उपदेश दिए थे, उस समय कुछ नहीं था। तो ये लोग क्या करते थे कि जो नोट्स आए थे ना फाहियान के, हेनसोंग के, उन नोट्स के आधार पर जो मैक्स मूलर ने जो चीज़ें बताई थी या जो जापानीज या और भी जो चाइनीज तिब्बती स्कॉलर ने जो बताई थी चीज़ें, उसके आधार पर ये लोग गए थे। अब उस समय कैमरा होता ना तो वो लोग अगर फोटो खींचे होते, कैमरा उस समय नहीं था, ये दिक्कत हो गई। कैमरा होता तो उस समय जो फोटो खींचते तो आपको जंगल दिखाई देता, जंगल झाड़ दिखाई देता। आज तो जंगलों को साफ कर कर के भारत सरकार, जापान, चीन और कई कई थाईलैंड, कई सारे देशों ने वहाँ फंड लगा दिए हैं, अच्छी अच्छी वहाँ पे स्तूप बनवा दिए हैं, अच्छी अच्छी इमारतें बनवा दी हैं, रह, लोगों के रहने का स्थान बना दिया, अच्छे से सजा दिया है। उस समय तो बिल्कुल वीरान था। तो उन जगहों पर ये जा रहे थे, बौद्ध तीर्थों को देखने निकल पड़े। सारनाथ होते हुए कुशीनगर देखा और वहां से लुम्बिनी कपिलवस्तु की ओर चल पड़े। तिलोरा कोट में तिलोरा कोट में एक महंत ने उन्हें भोटियों के मुल्क में जाने का रास्ता बताया और 40-50 भोटिया शब्द भी सिखा दिए। बहुत सही। अच्छा, इनके साथ एक और ख़ास बात थी कि ये ना बहुत सारे लैंग्वेज इनको आती थी। लैंग्वेज के लैंग्वेज इनने इतनी ज़्यादा सीखी है कि इनको जो भी बंदा था सबने इनको महापंडित कहा। किसी ने भी जाति के कारण नहीं, इनकी विद्वता के कारण इन्होंने बहुत ज़्यादा लैंग्वेज। अच्छा अच्छा इसकी इन्होंने कीमत भी चुकाई थी। कीमत इसकी इन्होंने ये चुकाई कि अंतिम दौर में जब ये मरने को हुए थे, तो एक कहावत है ना, एक मतलब कहा भी जाता है, ट्रूथ भी है कि जो इंसान जितना ज़्यादा ज़िंदगी में सीखता है उसको लास्ट में ना अल्जाइमर हो जाता है। अल्जाइमर मतलब एक बीमारी पाई गई है कि आप ज़्यादा भाषा सीखते हैं, बहुत ज़्यादा ज्ञान सीखते हैं, तो आपको लास्ट में ना एक भूलने वाली बीमारी हो जाती है। आप भूल जाते हैं क्योंकि आपकी मेमोरी बहुत ज़्यादा आपने यूज की है। हालांकि इसका कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं है, लेकिन ज़्यादातर लोगों में ये पाया गया है कि वो लोग जो है लास्ट में ये शॉर्ट मेमोरी या फिर मेमोरी लॉस के प्रॉब्लम से जूझते हैं। तो इनके साथ ये हुआ था। हालांकि उनको बीपी की भी बीमारी थी, डायबिटीज़ भी थी, ये भी कुछ प्रॉब्लम्स थी। बहरहाल इनके काम जो है ना बहुत बड़ा काम था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। इसका मतलब ये नहीं आप समझिएगा कि आप पढ़ना लिखना छोड़ दें और दिमाग यूज करना छोड़ दें अंधभक्तों की तरह। अंधभक्त तो कभी दिमाग ही नहीं यूज करता, वो तो बेचारा मरेगा भी ना, और उसका अगर स्वर्ग गलती से हुआ भी तो उसका दिमाग सबसे ज़्यादा कीमत में बिकेगा। इसलिए कीमत में बिकेगा <laughs> क्योंकि उसने कभी ज़िंदगी में यहाँ पे दिमाग ही नहीं यूज किया। किसी ने बोला, उसने सुना, उसने जो गपोड़ा उस यही वही गपोड़ता है, अपना दिमाग बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करता है। कोई इसके अंदर बफर नहीं होता अंधभक्त के अंदर, कहीं से लेता है वही अपने दिमाग में स्टोर करता है, वही चीज़ सामने उगलता है। बिल्कुल।
अपना कुछ भी इस्तेमाल नहीं करता। चलिए, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फिर उन्होंने वहाँ से सहेट महेट, मतलब देखिए श्रावस्ती का उस समय नाम, ये देखिए कितनी अच्छी बात है, श्रावस्ती जो है ये नाम अब रखा गया है, उस समय सहेट महेट जगह था। जाकर जेतवन देखा, मतलब श्रावस्ती में जो सहेट महेट जगह था वहाँ पे जेतवन वन को उन्होंने जाकर देखा। इन स्थानों के महत्व का उनका ऐतिहासिक ज्ञान अभी धुंधला था। तो आस्था इनके मन में तो जिज्ञासा आ गई थी राहुल संकृत्यायन। उस समय तक ये केदारनाथ पांडे हुआ करते थे। तो पांडे जी जो हैं इनको ये बात तो आ गई कि भैया ये जगह का बहुत अ, अ, वो बौद्ध मार्ग से जुड़ा हुआ है, लेकिन उनका ज्ञान अभी नहीं था उन जगहों का कि मतलब यहाँ पे क्या-क्या हुआ होगा, बुद्ध ने क्या किया था या कितना इसका ऐतिहासिकता महत्व है। फाहियान, इत्सिंग और हेनसोंग की किताब पढ़कर वे निकले थे। देख लीजिए, उन लोगों की वह किताब पढ़कर उन जगहों को खोज रहे थे उस समय। आगे नालंदा, राजगीर और बोधगया को देखा। चीनी यात्रियों की पुस्तकों ने तीर्थाटन का आनंद बढ़ा दिया था। अब ये जितने चीनी यात्री थे इन लोगों ने बता दिया था जिन जिन जगहों का नाम रखा था, तो कर्निंघम महोदय ने बहुत काम किया था उस पे। अच्छा, उसके आधार पर और भी कई सारे लोगों ने काम किया था, तो इन लोगों को इतना तो आइडिया हो गया था कि ये ये लोकेशन जो है ना वो वो जगह है, क्योंकि वहाँ पे बुद्ध से खुदाई पर कुछ स्तूप निकल आते थे, कुछ कुछ चीज़ें निकल आती थी, तो इन लोगों को आइडिया था। लेकिन आज की तरह भव्य नहीं था, जंगल झाड़ हुआ करते थे। तो वो उसको घूम रहे थे तीर्थ स्थानों को ये। अच्छा, इसके बाद से आगे नालंदा, राजगीर और बोधगया को देखा। चीनी यात्रियों की पुस्तक भी पढ़ा दिया, ठीक है। इस वक्त की अपनी धार्मिक अवस्था के बारे में लिखा है। अब देखिए ये पॉइंट बड़ा ध्यान से समझिएगा। जब ये उन तीर्थों को घूम रहे थे बौद्ध मार्ग का, तब ये लिखते हैं मेरी जीवन यात्रा के भाग वन में पेज 353 पर इन्होंने लिखा है कि बुद्ध के प्रति मेरी भक्ति दयानंद से भी बढ़कर थी। ये दयानंद कौन है? वही दयानंद सरस्वती उर्फ मुल्का शंकर त्रिवेदी, वही हैं। उनके बारे में लिख रहे हैं कि उन मेरी भक्ति जो है उनसे भी ज्यादा बुद्ध के प्रति थी। आज इतना आर्य समाजी है, बुद्ध को खूब गरियाता है, लेकिन दयानंद सरस्वती जो थे तो ये लिखते हैं कि उनकी जितनी भक्ति थी ना उनसे कहीं ज्यादा थी मेरी। हाँ, उस वक्त में मैं यह समझने की गलती कर रहा था कि बुद्ध दयानंद की ही भांति वैदिक धर्म प्रचारक ईश्वर विश्वासी ऋषि थे। समझे आप क्या कह रहे हैं यहाँ पे? केदारनाथ पांडे उर्फ राहुल संकृत्यायन जी ये कह रहे हैं कि तब तक मैं घूम तो रहा था उन जगहों पर, लेकिन मैं भी वही गलती कर रहा था जो दयानंद सरस्वती जो गलती कर बैठे थे। वो दयानंद सरस्वती भी सोचता था कि वो जो है वेद ही अंतिम सत्य है, वेद का खूब प्रचार प्रसार करता था। आ ये भी उस समय तक यही सोच रहे थे कि बुद्ध से पहले कोई वेद होगा और बुद्ध जो है वेद पर विश्वास करते थे और ईश्वर पे भी बिलीव करते थे। ये देखिए, ये सिचुएशन थी भारत की, मतलब 20वीं सदी का उत्तरार्ध चल रहा था उस समय तक लोग बुद्ध के बारे में ये सोचते थे। अभी तक बुद्ध मार्ग अच्छी तरह से डिफाइन नहीं हो पाया था कि बुद्ध ने तो कभी ईश्वर को माना ही नहीं, ना आत्मा को माना। ये सब तो बाद की चीजें हैं, लेकिन ये उस समय तक ऐसा समझ रहे थे। इन्होंने एक्सेप्ट किया है, इस बात की दाद देनी चाहिए कि इस बात को उन्होंने एक्सेप्ट किया और अपनी किताब में भी लिखा कि अब ये भी लिखा कि मैं गलती कर रहा था, इसको एक्सेप्ट किया कि मैं गलती कर रहा था, ऐसा नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसके बाद से जो है आगे लिखते हैं कि 1921 ईस्वी में सरयू की बाढ़ से पीड़ित लोगों की छपरा में सत्याग्रह की तैयारी मतलब चल रही थी। अब जिला कांग्रेस के मंत्री और प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य थे ये राहुल संस्कृत्यायन जो हैं उस समय कांग्रेस के जो प्रांत का जो अध्यक्ष होता है उसके ये अध्यक्ष थे। अच्छा, यहाँ पे एक सुपर चैट आई हुई है मंजीत लोहिया जी का। ये लिखते हैं, मुझे त्रिपिटक और भी बुद्ध मार्ग का ज्ञान लेना है, शुरुआत कहाँ से करें ये भी बताएँ, और पाली भाषा का मुझे अभी तक ज्ञान नहीं है, शुरुआत कैसे करें? जी मंजीत लोहिया जी, अब अब तो पाली में बहुत सारे यूनिवर्सिटी डिग्री दे रही हैं, बहुत जगह पढ़ाई हो रही है, और पाली साहित्य में ऐसे भी बहुत सारे स्कॉलर हैं जो काम कर रहे हैं। अगर आपको पाली सीखना है तो आप बहुत सारे, आप देखिए फेसबुक पर बहुत सारे स्कॉलर जो हैं जो काम करते हैं, अपनी कुछ-कुछ बातों को और कुछ अभिलेखों को प्रकाशित करते रहते हैं। इनमें से कुछ नाम जो है, एक सिद्धार्थ वर्धन सिंह जी का नाम है, इसमें एक नाम राजीव पटेल जी का है, इसमें एक नाम जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रसाद सिंह जी का है। आप इनके फेसबुक पेज से जुड़ सकते हैं। और भी बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं बाद में एक-एक करके लाते रहूँगा अपने चैनल पे और आप सबसे अवगत कराते रहूँगा। यहाँ तक कि टीम 22 हैं, वो भी इस पर उनका पाली पे अच्छा काम है, वो भी अपनी बातों को रखते हैं उस पर। तो आप यहाँ से देख सकते हैं। जब इनसे आप मिलेंगे ना तो ये आपको आगे फर्दर बता देंगे कि पाली या जो त्रिपिटक है उसको कहाँ से पढ़ें, कहाँ से आपको ऑथेंटिक ज्ञान मिलेगा। क्योंकि आमतौर पे अभी जो त्रिपिटक है उसका सही से अनुवाद कुछ लोगों नहीं कर पाए हैं। आपको मैंने बताया ही, देखा भी आपने कि जो संस्कृत के विद्वान थे वही चले थे पाली को वो करने के लिए। इस बात का उन हम लोग शुक्रिया अदा करते हैं कि हाँ उन लोगों ने काम किया, लेकिन जो अर्थ दोनों में अलग होते हैं ना तो वो थोड़ी सी गलती कर गए, तो इसीलिए कुछ-कुछ गलत मतलब भी निकल गया उसका। तो चलिए आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। ओके।
तो यहाँ पे देखिए अब क्या हुआ कि कांग्रेस के पहले प्रांतीय कांग्रेस कमेटी से बोधगया बौद्धों को सौंपने के बारे में प्रस्ताव पास कराने वक्त उन्होंने कुछ बौद्ध भिक्षुओं को बुलाया था। देखिए उस समय क्या हुआ था कि जो बोध गया था ना, कनिंघम महोदय ने तो खोज निकाला कि बुद्ध जो है, जो पेड़ था बोधि पेड़, वो यहीं पे था और बुद्ध यहीं पे अपना जो है आकर रहते थे, यहीं पे अपने सवालों का जवाब खोजते थे। वो तो उन्होंने खोज निकाला, लेकिन हुआ क्या कि उस जगह पे कब्जा कर लिया था ब्राह्मणों ने, वहां पे अपना जो है ये पहले तो उसको मिट्टी से ढक दिया था। जब उसको खोज हो गया ना, तो जैसे खोज हो गया था ब्राह्मण वहां पे अपना शिव का अवतार बताने लगे, पहुंच गए कि ये तो हमारे शिव जी का स्थान है। अब कोई पहुंच गया कि भाई बुद्ध जो है हमारे अवतार हैं, ये हमारा जगह है। तो इन लोगों ने कब्जा कर लिया था उस जगह को। तो ये राहुल संकृत्यायन उस समय खूब प्रयास किए थे कि उस जगह को जो है कांग्रेस में मैं पारित करा दूं और लोगों को समझा लूं कि भैया ये जो जगह है इसको दे दो बौद्धों को, और कुछ बौद्ध भिक्षुओं को बुलवाए भी थे। देखिए इस ये बात ये लिखी उनकी मैडम ने। तो अब होता क्या है कि यही अनागरिक धर्मपाल भिक्खु, श्रीनिवास भिक्खु, धर्मपाल और कितने ही बर्मी भिक्षुओं से उनका परिचय हुआ। तो उसी समय जो बर्मा के बहुत सारे थे, श्रीलंका के जो भिक्षु थे, वो लोग इनसे मिले जुले और इनके मन में ये चीज़ आ गई थी कि अगर कहीं ज्ञान है ना तो वो बौद्ध मार्ग में ही है। इसीलिए वो अपना सब चीज़ छोड़ के इधर को आ रहे थे, इनके लिए अब काम करना शुरू कर दिए थे। तो गया कांग्रेस 1922 ईस्वी में इस विषय में प्रस्ताव पास कराने में वे सफल नहीं हुए। अब गया में जो कांग्रेस का जो होगा ना 1922 में अधिवेशन, उसमें इन्होंने पूरा अपना दम लगा दिया था कि मैं पास करा दूं, लेकिन आपको पता ही है कांग्रेस में उस समय भी ब्राह्मणों की ही सोसाइटी थी। तो अब इक्का दुक्का लोग तो समझ गए थे कि भैया भारत की संस्कृति तो बुद्ध है और ये सारी चीजें हैं, लेकिन बाकी ब्राह्मण जो हैं वो तो बुद्ध को गाली देते थे, बुद्ध के बारे में उन्होंने छुपाया हुआ था। तो उनके बाल बच्चे जो हुए थे वो भी पीढ़ी दर पीढ़ी बुद्ध को कुछ समझते नहीं थे, तो इसीलिए ये लोग नहीं पारित किए, इसमें ये सफल नहीं हो पाए थे। इसके बाद वे डेढ़ महीने के लिए नेपाल गए और मैंने आप लोग बताया ही हुआ है कि ये पूरे विश्व में हर जगह घूमे हैं। तो ये इसके बाद से नेपाल पहुंचे। वहां पे शिखर नारायण में बौद्ध पंडित रत्न बहादुर ने उन्हें बौद्ध साहित्य के कुछ ग्रंथ दिखाए और कुछ बातें बताई। वह तिब्बत में भी रह चुके थे और तिब्बती के कंजूर के कुछ ग्रंथों की सूची भी बनाई थी। इन सबको देखकर राहुल जी बहुत प्रभावित हुए। रत्न बहादुर उन्हें तिब्बत भेजना चाहते थे, किंतु उनको काम के लिए छपरा लौटना था, इसीलिए मामला आगे न बढ़ सका। सवा दो साल की सजा काटकर 1925 में जेल से निकलने पर राहुल जी ने देखा कि राजनीति में शिथिलता आ गई है। अब ये चूंकि कांग्रेस में भी शामिल थे तो फिर जेल में भी गए, दो सवा दो साल जेल में भी काटा था, फिर बाहर निकले। अच्छा, इसके बाद से छपरा जिले का दौरा कर उन्होंने फिर जोश भरने की कोशिश की।
बोधगया बौद्धों को दिलाने के बारे में माननीय राजेंद्र प्रसाद, देखिए 1922 में प्रयास किया था, उसके बाद से भी ये खूब प्रयास कर रहे हैं। अब राजेंद्र प्रसाद भी भूमियार फैमिली से थे, तो इनकी मदद से इन्होंने सभापतित्व में एक कमेटी बनाई गई थी। सदस्य की हैसियत से राहुल जी का इसका काम करते रहे। इसी बीच कांग्रेस का कानपुर अधिवेशन आ गया और वे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सदस्य की हैसियत से उसमें शामिल हुए। वहां से वे कश्मीर होते हुए लद्दाख की सैर भी कर आए। लौटकर मेंबर के नाते काउंसिल और जिला बोर्ड के चुनाव में जोर शोर से काम किया और सन 1927 में कांग्रेस के गुवाहाटी अधिवेशन में शामिल हुए। आगे उन्होंने देखा कि कांग्रेस के सामने कोई नया कार्यक्रम नहीं है। उधर बौद्ध धर्म के विशेष अध्ययन की इच्छा से जो लद्दाख यात्रा में जाग उठी थी, बलवती हो रही थी। जब ये लद्दाख गए थे ना, तो वो भी तो पूरा बौद्ध ही क्षेत्र है, भारत तो पूरा का पूरा ही बौद्ध क्षेत्र है। अब वहां पे नहीं जितना ये घूमते थे, जितनी जगहों को देखते थे, उतना ही इनके अंदर वो चीज हिलोरे मारती थी कि यार ये बुद्ध कहीं हमसे तो छूट नहीं रहे हैं, कहीं मेरा जन्म जो हुआ है कुछ मैं छोड़ तो नहीं रहा हूँ। उनके अंदर एक जिज्ञासा घुस गई थी। आइए तभी होता है ना जब आप निष्पक्ष भाव से किसी चीज को पढ़ते हो, आपको लगता है कि कुछ तो गलत हुआ है, कुछ तो मुझे सही करना है, तो ये भावना जो है उनके अंदर आ गई थी। अब जो है सारनाथ में भिक्षु श्रीनिवास ने उनके विचारों का समर्थन किया। लंका का विद्यालंकार विहार एक संस्कृत अध्यापक की खोज में था। वहां के सुविधों को बताते हुए भिक्षु श्रीनिवास ने उन्हें लंका जाने की सलाह दी। अब वहां पे संस्कृत पढ़ाने के लिए श्रीलंका में एक टीचर खोजा जा रहा था। ये सलाह भी दिए, ये पहुंच गए वहां पे। वहां पे जो है ये पाली सीखते हैं। श्रीलंका में जाके इन्होंने पाली सीखा था। मई 1927 ईस्वी से लेकर अगले 19 महीने तक विद्यालंकार परिवेण में वे 18-20 विद्यार्थियों और कुछ अध्यापकों को संस्कृत, काव्य व्याकरण और न्याय पढ़ाते और धर्मानंद महास्थविर से। तो चलिए इसको हम आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि ये हम देखते हैं कि फिर इस जब वो जाते हैं वहाँ पे श्रीलंका में जाते हैं, तो श्रीलंका में वो संस्कृत पढ़ाते हैं और वहाँ पे जो धर्मानंद महास्थविर थे उनसे वो पाली सीखते हैं, बौद्ध साहित्य और दूसरे विषयों का गंभीर अध्ययन करते हैं। एक तरफ संस्कृत पढ़ा रहे थे या दूसरी तरफ पाली सीख रहे थे। लंका में एक महीने के बाद ही उन्होंने सुत्त पिटक के ग्रंथों को पढ़ना शुरू किया। संस्कृत के अत्यंत सन्निकट होने से पाली उनके लिए आसान थी।
भारत में रहते हुए इस भाषा का जितना अभ्यास किया था वह भी उस समय बड़ा काम आ रहा था। पढ़ने के लिए वे अपनी पुस्तकों का इस्तेमाल करते और भौगोलिक ऐतिहासिक बातों पर निशान करके पीछे उन्हें नोटबुक में उतारते जाते। नायक महास्थविर आचार्य प्रज्ञासार, आचार्य देवानंद, आचार्य प्रज्ञालोक से रोज डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे समय लेने पर भी उनकी तृप्ति न होती थी। इतना वो पाली में घुस चुके थे, पाली को बिल्कुल सीख लेना चाहते थे। तो इस तरह से जो है पाली वो सीखते गए सीखते गए। पाली त्रिपिटक में बुद्धकालीन भारत के समाज, राजनीतिक और भूगोल का मसाला है। जब उनको पता चला तो इससे उनकी भूख और तेज हो गई। जब उनको ये बात पता चली कि अगर मैं त्रिपिटक पढ़ा ना तो उससे मुझे भारत का एक्चुअल इतिहास पता चल जाएगा, उस समय के जो घटनाएं थीं, उस समय क्या चल रहा था, वो चीज़ें पता चल जाएगी। इससे इनकी और भूख तेज हो गई जानने की भारत का इतिहास, क्योंकि भारत में तो कभी इतिहास लिखा नहीं गया और कोई जो ब्राह्मणिकल किताबें हैं वो तो ऐसी कोरी गप हाँकेगी, ऐसे हंसुए की शादी में खुरपे की बात करेंगे कि आप उनसे सच ही नहीं पता लगा पाएंगे। हवा में बात कर रहे, कुछ भी देखो कहीं अवतार हो रहा है, किसी का मुंह जो है वो सुअर की तरह है, किसी का मुंह जो है कछुए कछुआ बन गया है, कोई कोई मछली बन गया है, अवतार ले रहा है किसी को मारने के लिए, कुछ भी कर दे रहा है, जिसको मन देखो वही गप हाँके जा रहा है। तब इनको पता चला कि त्रिपिटक पढ़ने से ना भारत का एक्चुअल इतिहास पता चलेगा, यहाँ की राजनीति, समाज, भूगोल सब चीज का मसाला त्रिपिटक में ही है। तब इनका भूख तेज हो गया। पाली टेक्स्ट सोसाइटी लंदन के त्रिपिटक के संस्करणों की विद्वतापूर्ण भूमिकाओं में आग में घी डालने का काम किया। अब पाली टेक्स्ट सोसाइटी जो लंदन थी उसने जब प्रकाशित की ना, तब इनका जो है और दिमाग जो है तेज दौड़ा कि भैया देखो विदेश वाले काम कर रहे हैं, हम लोग भारतीय होके भी इस पे काम नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इनके साथ बढ़ती गई। फिर जो है इसके बाद Asiatic Society Calcutta, Royal Asiatic Society Britain, Ceylon और मुंबई के पुराने जनरलों का परायण किया। ब्राह्मी लिपि के हजारीबाग जेल में परिचय हुआ था, वहाँ एपिग्राफिक इंडिका की सारी जिल्दें देख डाली। तो एपिग्राफिक इंडिया उस समय के जो ब्रिटिश स्कॉलर थे वो लोग या जर्मन स्कॉलर थे, ये लोग भारत में लिखते थे। जो इंस्क्रिप्शन मिलता था ब्राह्मणों को बैठाते थे, कहते देख भैया संस्कृत है तो पढ़ ले। अब पाली में भी लिखा हो तो बेचारा संस्कृत में ही पढ़ के लिख बता देता था कि ये है। और आप जानते हैं कि बहुत सारी बातें जो हैं वो पाली में जो शब्द आते हैं वही शब्द जो है संस्कृत में भी होते हैं, क्योंकि संस्कृत बाद में आई है। तो वो बेचारा जो है, जो मिश्रित जो पाली होती थी ना, उसको भी वो क्या करता था, संस्कृत की तरह पढ़ देता था। इसलिए तो भारत का सारा इतिहास गड़बड़ हुआ है। अरे जो पुराना होगा, मैं पूछता हूँ, एक छोटा सा सवाल मैं पूछता हूँ, मान लीजिए कि आज आप जो भाषा बोलते हैं उसका प्रभाव आपके 500 साल बाद आने वाले बच्चे पर होगा या फिर आपके पिछले 500 साल जो पुराने हैं उनका आप पर प्रभाव होगा? आपको क्या लगता है? ऑफ कोर्स आप कहेंगे कि भैया अभी तो जो आया ही नहीं है उस पर हम कैसे बता दें। हाँ, जो आज हम बोलते हैं इसमें जो है उर्दू फारसी के शब्द हैं, इसमें जो है कुछ अंग्रेजी के शब्द हैं, कुछ जो है फ्रांसीसी शब्द हैं, पुर्तगाली शब्द हैं, तो ये ऑफ कोर्स पीछे से आ रहा है। पिछले 500 सौ का प्रभाव, पिछले 500 सालों का प्रभाव जो है आज की भाषा में पड़ रहा है, आप यही कहेंगे। तो ठीक वही बात, जब पहले पाली प्राकृत थी तो पाली प्राकृत का ना प्रभाव आया होगा जो, जो इंस्क्रिप्शन पढ़े जा रहे थे उस पे, तो उसका अर्थ उसकी तरह निकालना चाहिए। तो इन ढपोरों ने क्या किया कि उसके बाद जब 500 साल बाद, 700, 800, 1000 साल बाद जो संस्कृत आया उसकी तरह से उसका मतलब निकाल दिया। इसीलिए भारत का इतिहास गड़बड़ हुआ है। भारत का इतिहास इसीलिए गड़बड़ हुआ है, ये बात सबको समझनी पड़ेगी। जो नहीं समझ रहा है वो एक्चुअल में भारत का एक्चुअल इतिहास सामने नहीं लाने देना चाह रहा है। ये चीज आपको समझनी होगी, यही सबसे मूल पॉइंट और मेन पॉइंट है भारत का इतिहास बिगाड़ने का। पाली का अर्थ संस्कृत की तरह निकाल देना। चलिए, अब तो यहाँ पे क्या हुआ कि पाली टेक्स्ट सोसाइटी के जनरल के पुराने अंकों को भी उन्होंने पढ़ डाला। इसके बाद एशियाटिक सोसाइटी ये सारा पढ़ा। ब्राह्मी लिपि मतलब धम्म लिपि जो थी उसको ब्राह्मी लिपि ये लोग कहते थे, क्योंकि बौद्धों का एक ललित विस्तर जो ग्रंथ है उसमें ब्राह्मी लिखा गया है, वो भी बौद्ध के कारण ही ब्राह्मी कहा जाता है। बौद्धों का ही ग्रंथ है ये, ब्राह्मणों का नहीं ग्रंथ है। से हजारीबाग जेल में परिचय हुआ था। देखिए जब जेल में थे तब वहाँ पे ये धम्मलिपि समझ रहे थे। वहाँ एपिग्राफिक इंडिया के सारी जिल्द इन्होंने देख ली, ठीक है। 6-7 महीने बीतते बीतते भारतीय संस्कृति के गवेषणों के बारे में गुण और परिमाप इतना हो गया कि जब मार्बुर्ग जर्मनी के प्रोफेसर एडोल्फ ओटो विद्यालंकार बिहार आए तो उनसे बातचीत करके उन्हें हैरानी हुई कि राहुल जी किसी विश्वविद्यालय के कभी विद्यार्थी नहीं रहे हैं। देखिए वो बंदा जो है जर्मनी का प्रोफेसर था एडोल्फ ऑटो, वो जब भारत में आता है, विद्यालंकार विहार में जब आता है, तो वो कहता है कि मुझे तो बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि ये बंदा जो है किसी यूनिवर्सिटी में कभी नहीं पढ़ाई किया है, इसको इतना ज्ञान कैसे हो सकता है। तो ये हालत थी भारत की उस समय कि लोग जो हैं घर बैठे घूम घूम के पढ़ के सीख सीख के विद्वता हासिल करते थे, इसीलिए इनको महापंडित कहा गया। इनके अंदर जो जिज्ञासा घुसी ना, उस कारण से उन्होंने इतना कर पाए थे। वस्तुतः इसके पीछे केवल चंद महीनों की पढ़ाई ही नहीं, पहले अव्यवस्थित रूप से पढ़ा छिटपुट ज्ञान भी था। हाँ, यह बात अवश्य थी कि इसी तरह के ज्ञानों ने मस्तिष्क और स्मृति के अंदर उथल-पुथल मचाकर उनमें एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण पैदा कर दिया था। तो ढाई हजार साल पहले के समाज में बुद्ध के युक्तिपूर्ण, सरल और चुभने वाले वाक्यों का राहुल जी तन्मयता के साथ आस्वाद लेने लगे। त्रिपिटक में आए मोजिजे और चमत्कार अपनी असंभवता के लिए उनकी घृणा नहीं बल्कि मनोरंजन उत्पन्न करते थे। विकास का प्रभाव हर चीज पर पड़ता है, तो बुद्ध वचन उनके परे कैसे हो सकते हैं। लाख में छिपे अंगारों या पत्थरों से ढके रत्न की तरह बीच बीच में आते बुद्ध के चमत्कारिक वाक्य उनके मन को बलात् अपनी ओर खींच लेते। देखिए, यहाँ चमत्कारिक वाक्य का मतलब ये नहीं है कि चमत्कार की बात हो रही है, बुद्ध के चमत्कारिक वाक्य मतलब बुद्ध की जो बातें हैं ना, वो उनके लिए चमत्कारिक ढंग से उन पर असर कर रही थी। यहाँ पे ये कहने का मतलब है। ये चमत्कारिक यहाँ पे लिखा गया, इसका मतलब वो चमत्कार मत समझ लीजिएगा, ये एक एक आप कह सकते हैं उपमा अलंकार दिया गया है यहाँ पे। जब उन्होंने केशपुत्य कलामों को दिया गया बुद्ध का उपदेश, मत तुम अनुश्रव श्रुत से, मत परंपरा से, मत ऐसा ही है से, मत पिटक संप्रदान अपने मान्य शासन की अनुकूलता से, मत तर्क के कारण से, मत न्याय न्याय हेतु से, मत वक्ता के आकार के विचार से, मत अपने चिर विचारित मत के अनुकूल होने से, मत वक्ता के भव्य रूप होने से, मत श्रमण हमारा गुरु बड़ा है से विश्वास करो। जब कलामों तुम अपने ही जानो, यह धर्म अकुशल है, यह धर्म सदोष है, यह धर्म विज्ञ निंदित है, यह लेने ग्रहण करने पर अहित के लिए होता है, तब कलामों तुम उसे छोड़ देना। ऐसा पढ़ा तो हठात उनके दिल ने कहा, यह है एक आदमी जिसका सत्य पर अटल विश्वास है, जो मनुष्य की स्वतंत्र बुद्धि की महत्ता को समझता है। ये वाक्य कहा था राहुल सांकृत्यायन ने जब उन्होंने केशपुत्य कलाम को पढ़ा, बुद्ध के त्रिपिटक को। ये देखिए, ये होता है। आप भले ही आपने जन्म लिया हो किसी ब्राह्मणिकल सोसाइटी में, किसी ब्राह्मण फैमिली में, लेकिन जब आप किसी निष्पक्ष होके किसी दार्शनिक का विद्वान का पढ़ते हैं और तब आपके मन के बात आ जाती है कि यही एक व्यक्ति है जिसका सत्य पर अटल विश्वास है। देख लीजिए, ये राहुल सांकृत्यायन बोल रहे हैं।
ऐसे ही नहीं वो बन गए थे, इतना सारा काम किए। अच्छा, इसके बाद से आगे जब मध्यम निकाय में पढ़ा, बेड़े की भांति मैं तुम्हें धम का उपकार है वह पार उतरने के लिए है, सिर पर ढोए ढोए फिरने के लिए नहीं। बिल्कुल सही है, देखिए ये पॉइंट ही बोल रहे हैं कि मध्यम निकाय में इन्हें पढ़ा कि ये जो धर्म के जितने भी उपदेश हैं ये पार उतरने के लिए हैं, सिर पर ढोने फिरने के लिए नहीं है कि लेकर तुम हर जगह जाकर मंत्र फूंकते रहो, ये करते रहो, वो करते रहो, ये सब के लिए नहीं है। ये ये बोल रहे हैं कि ढोने फिरने के लिए नहीं है। तो उन्होंने समझा कि जिस चीज को इतने दिनों से ढूंढ रहे थे वह मिल गई। ये बात राहुल सांकृत्यायन कर रहे हैं कि जिंदगी भर में ब्राह्मण विद्वान बना घूमते रहा संस्कृत पढ़ के, आज मुझे जाके पता चला कि सच्चाई क्या है। ये तब उनको ज्ञात हुआ जब ये चीजें, अभी मैं नहीं लिख रहा हूं, मैं नहीं बोल रहा हूं, उनकी वाइफ जो है खुद इस चीज को लिखी है, वो खुद लिख के गए हैं, ये सारी बातों को बोल गए हैं। आगे देखिए, पढ़ाई के लिए पाली की जो पुस्तकें वहां थीं उन्हें तो पढ़ना ही था, इसके अतिरिक्त वे 30-40 रुपए की पुस्तकें प्रति मास भारत या यूरोप से मंगाया करते थे। आप समझ सकते हैं उस समय 30-40 रुपए कितना बड़ा अमाउंट होता था। आज से आप चले जाओ 50 साल पहले, अंग्रेजों देश आज़ाद होने से पहले 1930 के करीब में आप चले जाओ, आज से 100 साल पहले चले जाओ, तब 30-40 रुपये बहुत बड़ा अमाउंट हुआ करता था। तो उतने रुपए की ये प्रति मास हर महीने जो है भारत या यूरोप से पुस्तक मंगा के पढ़ते थे। इसीलिए दोस्तों मैं कहता हूँ पुस्तक पढ़ने की आदत डालिए। पुस्तक जो है ना, जब तक आप नहीं पढ़ेंगे, जब तक आप अलग-अलग विचारों को नहीं पढ़ेंगे, समझेंगे नहीं, आप दोस्तों कभी अपने आप को पहचान नहीं पाएंगे। आप हमेशा ही एक रूटीन होता है ना कि आपने थोड़ा सा पढ़ाई किया, घर वालों ने कह दिया पैसे कमाओ, क्योंकि पैसे कमाओगे तो घर चलेगा, रोजी रोटी चलेगी, पेट भरेगा, अब बीवी बाल बच्चे होंगे उनका दायित्व निभाओ। ये करते तो सब करते हैं, ये दुनिया में अरबों लोग हैं, सब करते हैं। आपने स्पेशल क्या किया? आपको स्पेशल कुछ करने के लिए आपको कुछ कर जाना ही पड़ेगा। आपको पूरी दुनिया को भी साथ में जानना है। ये दायित्व निभाते हुए भी आपका कुछ और भी दायित्व है। अगर नहीं कर सकते हैं तो समर्थन में खड़े रहिए, ये भी है, बाबा साहब ने ये भी कहा है कि अगर आप जो है फ्रंट पे नहीं आ सकते तो बैक पे रहिए, लेकिन रहिए जरूर साथ में, कुछ ना कुछ मोटिव जरूर है। तो ये देखिए, ये ये काम किए हैं, ये फ्रंट पर आकर काम किए हैं। राहुल सांकृत्यायन ने फ्रंट पे आकर ये सारा काम किया है, इसीलिए आज इनकी यहाँ पे चर्चा हो रही है। अच्छा, इसके बाद से पढ़ाई के लिए ठीक है, इतना मंगाए थे। अन्य कामों के साथ-साथ पुस्तकों की सहायता से वे खुद तिब्बती पढ़ने लगे। देखिए, बहुत सारी लैंग्वेज सीखे, संस्कृत जानते थे, पाली भी सीख लिया, अब तिब्बती सीख रहे हैं। अपनी जगह काम करने के लिए उन्होंने एक आदमी भी ठीक कर लिया। तिब्बत के लिए भारत रवाना होने से पहले 3 सितंबर 1928 में, 1928 थ्री सितंबर 1928 ईस्वी को विद्यालंकार विद्यालय ने उन्हें त्रिपिटकाचार्य की उपाधि प्रदान की। देखिए ये 1928 में ही इनको त्रिपिटकाचार्य बना दिया गया था। हालाँकि इन्होंने जो त्रिपिटक बनाई है वो सम्यक सम्यक पब्लिकेशन ने छापी हुई है पूरी तरह से। हालाँकि बहुत सारे लोगों का उस पर है कि चलो कुछ चीज़ें जो हैं संस्कृत की तरह उन्होंने ट्रांसलेशन कर दिया है, कुछ बातें वो लोग कहते हैं, बहुत सारे पाली के जो एक्सपर्ट हैं, पर इन्होंने जो भी चीज़ें लिखी हैं, छापी हैं, उस समय सोचिए इनका जज्बा देखिए कि उस समय इनको त्रिपिटकाचार्य की उपाधि दे दी गई। अच्छा, अब ये दक्षिण पश्चिम, मध्य और उत्तर भारत के अधिकांश बौद्ध तीर्थों का राहुल जी बिना पासपोर्ट के नेपाल के रास्ते अगस्त 1929 ईस्वी में ल्हासा पहुँचे थे। बिना पासपोर्ट के ही चले गए थे, कोई बात नहीं। वहाँ उन्होंने संस्कृत व्याकरणों और दूसरे ग्रंथों को तिब्बती अनुवाद के साथ मिलाकर पढ़ना शुरू किया। ठीक है जी, संस्कृत व्याकरण और दूसरे ग्रंथों को तिब्बती अनुवाद के साथ मिलाकर, ठीक है। आगे ल्हासा को केंद्र बनाकर उन्होंने तिब्बत के कितने ही पुराने मठों की यात्रा करके पुस्तकें, चित्रपट आदि जमा किए। कंजूर और तंजूर भी खरीद लिया। सारी चीजें पटना के लिए रवाना कर 20 जून 1930 को सवा वर्ष तिब्बत प्रवास के बाद वे लंका पहुँचे। 22 जून को मान्य धर्मानंद स्थविर के उपाध्याय उपाध्यायत्व में उनकी प्रवज्ञा हुई। प्रवज्ञा मतलब समझ रहे हैं ना, बौद्ध मार्ग इन्होंने अपना लिया। कब? 20 जून, मतलब 22 जून 1930 में इन्होंने, जब ये अपने जीवन के लगभग 37 साल के ये हो चुके थे, तब इन्होंने प्रवज्ञा यानी बौद्ध मार्ग को अपना लिया। किसकी अगुवाई में? धर्मानंद महास्थविर, जिनसे इन्होंने पाली सीखी थी, जो श्रीलंका के बौद्ध भिक्षु थे। इन्होंने बौद्ध मार्ग को अपना लिया। ये जान गए कि भले ही मैं किसी भी फैमिली में जन्म लिया हुआ हूँ, लेकिन मेरा लक्ष्य एम यही है, असत्य यही पे है। सत्य को खोजने निकले, काम भी करते गए और फाइनली वो वहीं पे दाखिल हो गए। लंका में वे अपने रामोदर स्वामी के नाम से, ये देखिए, लंका में वे पहले रामोदर स्वामी के नाम से परिचित थे। वहाँ से चलते समय उन्होंने गोत्र का नाम जोड़कर अपने को रामोदर संकृत्यायन बना लिया था। देखिए यहाँ पे इन्होंने अपना जो है चेंज किया था इन्होंने श्रीलंका में। इनका गोत्र जो था ना, गोत्र था संकृत्यायन, तो इन्होंने अपना नाम जो है रामोदर संकृत्यायन बनाया। और जैसे ही बौद्ध मार्ग अपनाया तो फिर नाम बदल के राहुल संकृत्यायन हो गए।
तो केदारनाथ पांडे जी जो है रामोदर संकृत्यायन बने। रामोदर संकृत्यायन के बाद से बौद्ध मार्ग जब अपनाए तब इनका बौद्ध नाम जो पड़ा वो पड़ा था राहुल संकृत्यायन। और राहुल नाम तो आपको पता ही है किसका था। कमेंट में आप लोग एक बार बता दीजिएगा राहुल नाम बौद्ध मार्ग में किस लिए फेमस है, किसका नाम था राहुल। चलिए, लंका में रहते समय ही उन्होंने 7 अक्टूबर को 14 दिसंबर 1930 के बीच बुद्धचर्या लिख डाली। ये लिखे थे बुद्धचर्या। इसमें बुद्ध की जीवनी और उपदेश दोनों ही सन्निष्ट हैं। लंका में रहते ही डेढ़ महीने लगातार वसुबंधु प्रणीत अभिधर्म कोश का अपनी नालंदिक टीका के साथ संपादन किया। सभाष्य अभिधर्म कोश के हेनचोंगकृत चीनी अनुवाद को अपने फ्रांसीसी अनुवाद और टीका के साथ बेल्जियम के प्रोफेसर लुइस दे ला वेली पुंसे ने पांच खंडों में पेरिस से प्रकाशित कराया था। 1923 26 इनकी पाद टिप्पणियों उन्होंने संस्कृत पोथियों में से 500 के ऊपर कारिकाएं संस्कृत में दी थी। तो ये सारी चीज़ें जो है इनकी चलती जा रही थी। नवंबर 1931 तक ये दोनों पुस्तकें यथाक्रम बाबू शिव प्रसाद गुप्त और काशी विद्यापीठ द्वारा प्रकाशित कर दी गई। तो ये सारी चीज़ें चल रही थी। फिर जो है यूरोप से लौटकर राहुल जी 1933 में दूसरी बार लद्दाख गए। 16 सितंबर के बीच उन्होंने जुलाई 4 जुलाई से 16 सितंबर के बीच उन्होंने मध्यम निकाय का अनुवाद किया और तिब्बत में बौद्ध धर्म नामक अपनी पुस्तक के अतिरिक्त तिब्बत प्राइमर, तिब्बती पदावलियां और तिब्बती व्याकरण लिखा। 1934 में दूसरी बार तिब्बत से जाने से पहले ये ये बहुत सारे इन्होंने किताब लिखे हैं, वो मैं पूरा आपको लिस्ट भी दिखा देता हूँ। तो ये सारी आप चीज़ देख रहे हैं। इसके बाद से इन्होंने खूब लिखे हैं, लिखते गए हैं। अच्छा, यहाँ पे ये एक चीज़ और आप यहाँ पे देखिए, तिब्बत की दूसरी यात्रा से नेपाल के रास्ते लौटते समय राजगुरु पंडित हेमराज के यहाँ मूल की फोटोकॉपी ही मिल गई, जिसमें सिर्फ 10 पन्ने नहीं थे। तो 10 पन्ने छोड़कर बाकी जो चीज़ें थी ना वो मिल गई थी। आगे जो है आप यहाँ पे देख रहे हैं, भारत लौटकर उन्होंने वाद न्याय छपवाया। फिर 1935 में जापान, चीन, कोरिया आदि के सोवियत रूस की पहली झांकी लेते। ये सारी चीज़ें जो हैं आप देख रहे हैं, ये चीज़ें होती गई। ये बेसिकली जो किताबें इन्होंने लिखी है उसके बारे में ये बातें हो रही हैं। मई 1938 में राहुल जी चौथी और अंतिम बार तिब्बत गए। शलू मठ में न्यायिक ज्ञानश्री के 12 ग्रंथ मिले तथा योगाचार भूमि के खंडित अध्याय मिले। देखिए ये जितने भी यहाँ पे बातें चल रही है ना, इनको इन लोगों ने कंपाइल किया। तिब्बत गए थे, कहाँ कहाँ गए थे, गधे खच्चर पे लाद लाद के सारी चीज़ें जो सबूत मिल रहे थे उसको लेकर भारत आए थे।
और इसीलिए इनको कहा गया है कि भारत का ये सबसे बड़े स्कॉलर थे जिन्होंने सबसे ज़्यादा काम किया, जो बौद्ध मार्ग के जो खंडित थे, ये थे, जो भी थे, उनको इकट्ठा करने में। और इस कारण से ना लैंग्वेज का आना बहुत ज़रूरी था, तो इन्होंने बहुत सारी लैंग्वेज भी इसीलिए सीख ली थी, हर जगह जाते थे। ये देखिए, बड़े-बड़े भारतीय चित्रपटों और सलेटी पत्थरों पर बने चौरासी सिद्धों की मूर्तियों की फोटो लिए साक्या के मित्रों से मिलते हुए भारत लौट आए। तो ये सारी चीज़ें थी। यहाँ लिखते हैं कि यहाँ यह बात लिख देना जरूरी है कि तिब्बत की चारों यात्राओं में राहुल संकृत्यायन 363 पोथियों की प्रतिलिपियां या फोटो लाएं। इनमें से केवल एक प्रमाणवर्तिका का ही अन्वेषण उनकी अक्षय कृति होता। उनकी लाई इन पोथियों की संख्या के बारे में बहुत बड़ा भ्रम फैला दिखाई देता है। इनकी संख्या कई हजार से लेकर साठ हजार तक गिनाई जा रही है। एक विद्वान ने लिख दिया कि सारी पोथियां ल्हासा के दुकानदार के यहाँ मिल गई, जो उन्हें फाड़कर मसाले की पुड़िया बांध रहा था। जिन्हें इन पोथियों का ब्यौरा जानना हो वह उड़ीसा बिहार उड़ीसा रिसर्च सोसाइटी के जनरल खंड 21, 23, 24 में प्रकाशित इनका विवरण देखने का कष्ट करें तथा उनकी जीवन यात्रा पढ़कर सही बातें मालूम करें। मनगढ़ंत बातें लिखने से कोई फायदा नहीं होता। ये सारी बातें जो है यहाँ पे लिखा जा रहा है कि बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें फैला देते हैं। तो पाली साहित्य का इतिहास बौद्ध साहित्य संबंधी उनकी अंतिम रचना है। ये जो मैं जहाँ से आपको रेफरेंस दे रहा हूँ ना, ये इनकी अंतिम रचना है। और ये सारी जो है किताब की आप लिस्ट देख रहे हैं कि जो राहुल जी द्वारा जो लिखी गई है और अनुदित और संपादित बौद्ध साहित्य के लिए है। और कुछ ये लिस्ट है पूरा जो इन्होंने बौद्ध मार्ग बहुत किताबें लिखा है। ये तो बुद्ध मार्ग के लिए हो गया, इसके अलावा इन्होंने ना बहुत सारी किताबें लिखा हुआ है। वोल्गा टू गंगा भी है, जिसको मैंने बताया कि उसमें कहानियों के माध्यम से हर कालखंड को इन्होंने दिखाने का प्रयास किया हुआ है। तो आज जो है इंट्रोडक्टरी पार्ट था, तो मैं जो मुख्य जो बुक है वोल्गा टू गंगा, उसकी बजाय मैं इंट्रोडक्शन ही देते रह गया, तो टाइम भी ख़त्म हो गया है। टाइम मेरे ख्याल से देखिए सवा घंटा हो गया है। तो मुझे लगता है कि फिर कभी सेकंड पार्ट भी मुझे लाना पड़ेगा, जिसमें मैं बाकी किताबों में क्या है वो बता सकूं। आज का पार्ट तो राहुल जी को ही उनकी उपलब्धियों को ही दिखाने में लगा रह गया। और हाँ, तो कोई बात नहीं है, नेक्स्ट पार्ट फिर हम लोग मिलेंगे।